महाराज कुमार की जय हो क्या है एक गुप्चर कोई समाचार लेकर आया है गुप्चर? बलाव से क्या समचार? आचार ये द्रोन कल समराट युदिश्टिर को बंदी बनाने का प्रयत्न करने वाले हैं आचार ये द्रोन अपने आपको समझते क्या है? क्या वो ये समझते हैं क्या में युद्ध कला नहीं आती? क्या समराट युदिश्टिर एकने साहे कउ है जिसे रणभू में से हकालिया जाए? युद्ध में क्रोध से नहीं समझ से काम लेना चाहिए युवराज द्रिश्टित्यूंद आचार्य स्वयम क्या समझेंगे अपने को? उन्हें तो हम समझते हैं उन्हें समझता है पार्थ, उन्हें मजले भईया भीम समझते हैं आचार्य तो पिता महा से भी कहीं अधिक कठिन लक्ष हैं क्यूंकि वे तो ये भी नहीं बताएंगे कि उन्हें रणभूमी से हटाने का उपाय क्या है? उनका उपाय तो हमीं लोगों को सोचना पड़ेगा आप बड़े भईया के सुरक्षा का प्रबंद कीजिए दुर्योधन ने ये बड़ा ही अचूकवान चलाया है क्यूंकि वो जानता था कि चाहे आचार्य द्रोन कहें या ना कहें किन्तु पांडवों का वद करने में वे संकोच अवश्य करेंगे तो दुर्योधन ने उनकी आत्मा के कंधे से ये बोज ही अटा दिया किन्तु यदि वे बड़े भहिया को बंदी बनाने में सफल हो गए तो ये युद्ध ही समाप्त हो जाएगा क्यूंकि युद्ध बंदी तो दास हो जाता है और आधुनिक समाज में दास व्यक्ति नहीं होता एक वस्तू हो जाता है तो उनके दास हो जाने के उपरांत इंद्रप्रस्थ पर उनका कोई अधिकार नहीं रह जाएगा यदि बड़े भाईया वीरगती को प्राप्थ हुए तो ये यो दवश्य चलता रहेगा क्योंकि इंद्रप्रस्थ के उत्तराधिकारी एक नहीं अनेक है परन्तु दास को तो जब अधिकार ही नहीं होता तो उसका उत्तराधिकारी कौन होगा इसलिए सेनापति द्रिश्टिद्युम महराज उदिश्थिर की सुरक्षा का प्रबंद कीजिए पुत्र वासुदेव ठीक कह रहे है गुरुदेव आदर्णी अवश्य है महराज किन्तु इधर भी उनके कई शिष्य है और फिर आप हैं उनके गुरु भाई सत्की हैं मच्स नरेश है प्रधान सेनापति ने ये तो ठीक ही कहा था कि भ्राता श्री कोया साई गव नहीं जिसे कुश्रेष्ट रण भूबी से हाक ले जाएं आपाराण माभाराण ịन करत रिंद्रिज झालबी